जय हिंद और जोहार। झारखंड के विधानसभा चुनाव में मात्र चौदह दिनों का समय शेष रह गया, यानी कि आज से ठीक चौदह दिन के बाद जनता ये डिसाइड कर पाएंगे कि वो किसकी सरकार राज्य में चाहती है, किसे वो अपना विधायक चुनना चाहती है। आप सबको पता है साथियों कि जब जब विधानसभा चुनाव होता है, हर एक राज्य की हर एक पॉलिटिकल पार्टी एक चुनावी घोषणा पत्र जारी करते हैं। उस घोषणा पत्र में वो आप लोगों से वादा करते हैं कि अगर हमारी सरकार बन जाती है या हमारी पार्टी की किसी अन्य पार्टी के साथ गठबंधन होके भी सरकार बनती है तो ये निम्न वादे हैं जो हमारी सरकार बनते ही आम जनता के लिए हम लोग पूरा करने का काम करेंगे। तो इसी कड़ी में सबसे पहले झारखंड में जितने भी राजनीतिक पार्टियां हैं उसमें से JLKM झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा ने अपना चुनावी घोषणा पत्र, अपना चुनावी मैनिफेस्टो जारी कर दिया है और इस पे पचहत्तर पॉइंट्स पर बात रखते हुए राज्य की जनता को यह आश्वस्त किया है कि भैया अगर उनकी सरकार बन जाती है तो वो किन किन वादों को पूरा करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग उन सभी पचहत्तर वादों को जानने का प्रयास करेंगे कि भैया झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा ने इन पचहत्तर वादों में से झारखंड के लोगों के हितों में कितने वादों को पूरा करने का यह वादा कर रही है। साथ ही साथ कल झारखंड के राजनीति में एक बेहद शर्मनाक और घटिया हरकत हुई। सबसे पहले कल की घटना के बारे में बात कर लेते हैं, इसके बाद जो jlkm ka ghoshna patra है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले कल की घटना को समझते हैं। झारखंड में जितने भी राजनीतिक पार्टियां, चाहे वो जेएमएम हो, भारतीय जनता पार्टी हो, कांग्रेस हो, आजसू हो या jlkm हो, हर एक पॉलिटिकल पार्टी जब जब चुनाव आता है उस समय वोट मांगने के लिए घर घर जाते हैं। आपको पता है कि आपके घर मोहल्ले में हर एक नेता, हर एक समुदाय का व्यक्ति, हर एक पॉलिटिकल पार्टी का व्यक्ति वोट मांगने के लिए जाता है। संविधान में यह हक है कि जो भी प्रत्याशी आप लोगों के लिए चुनाव लड़ रहा है, जनता के बीच जाकर के विधायक सांसद का चुनाव लड़ रहा है, आपके क्षेत्र में आकर के वो वोट मांग सकता है और उसको वोट मांगने से कोई भी इनकार नहीं कर सकता है, कोई भी व्यक्ति उन्हें मना नहीं कर सकता है। वो आएगा, आपको वोट देना है नहीं देना है वो आपका निजी फैसला है, लेकिन वोट मांगने के लिए कोई भी व्यक्ति कहीं भी जा सकता है, जिसे कोई नहीं रोक सकता। लेकिन कल झारखंड के डुमरी विधानसभा क्षेत्र में एक ऐसी ही शर्मनाक घटना हमें देखने को मिलती है, जब झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता, किसके आवाहन पे ये तो पता नहीं, लोग आरोप लगा रहे हैं कि वहां के जो वर्तमान विधायक बेबी महतो है उनके सुपुत्र यानी कि स्वर्गीय जगन्नाथ महतो के बेटे राजू महतो के कहने पर इस तरह के आरोप लग रहे हैं। इस पर मेरा एक परसेंट भी कंफर्मेशन नहीं है, मैं बस बता रहा हूं जो बातें चल रही है। तो उनके आदेश पर कुछ लोग जो है, जब डुमरी विधानसभा क्षेत्र में जयराम महतो अपने कार्यकर्ताओं के साथ वोट मांगने के लिए वहां पर पैदल भ्रमण में आते हैं और अलार्गो गांव में जाते हैं डुमरी विधानसभा क्षेत्र के तहत, तो अलार्गो गांव में जब वो आ रहे होते हैं तो एक व्यक्ति, ये जो व्यक्ति आपको सामने दिख रहा है, ये व्यक्ति पहले आकर के इन्हें चेतावनी देता है कि गांव के अंदर आप मत घुसिए, गांव के अंदर अगर आप घुसिएगा तो आपके साथ कुछ गलत हो सकता है, वहां पर एक भीड़ है आप लोगों को रोकने के लिए, तो आप लोगों को गांव के अंदर नहीं घुसना है। गांव की यह परंपरा है कि यहां पर कोई भी विधायक प्रत्याशी जो है वोट मांगने के लिए नहीं आता, जगन्नाथ महतो का यह गढ़ है, इसीलिए वोट मांगने के लिए आप लोग नहीं आ सकते। इसके बाद जो है जयराम महतो उनकी बातों को इग्नोर करते हैं, ये कहते हैं ठीक है अगर मेरी बातों को इग्नोर करोगे तो आगे जाओ आपको खुद समझ में आ जाएगा।
और उसके बाद जिद पकड़ करके ये अपने कार्यकर्ताओं के साथ आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के बाद इन्हें रोका जाता है और रोक करके डुमरी विधानसभा क्षेत्र के अलार्गो गांव में घुसने से इन्हें रोका जाता है। इन्हें कहा जाता है साफ तौर पे कि यहाँ पे तुम तुम्हारी जो सोच है वो जगन्नाथ महतो की सोच से 90 परसेंट मिलती है, तो हम लोग जगन्नाथ महतो को अपना विधायक चुन चुके हैं, उन्हीं के परिवार के लोगों को हम लोग अपना विधायक मानते हैं, उन्हीं को हम लोग वोट देंगे, तो तुम्हारी यहाँ पे आवश्यकता नहीं है, तुम हमारे गांव के अंदर नहीं जाओगे। ये बार बार वहां पे जयराम महतो कहते हैं कि ठीक है, हमें वोट देना नहीं देना ये जनता के हाथ का फैसला है, हम बस गांव का भ्रमण जैसे है हर एक नेता करता है, हम उस तरीके से गांव का भ्रमण करने के लिए है, तो गांव में हम जाकर के लोगों के बीच मिलना चाहते हैं। तो वह साफ तरीके से इनका एक तरीके से बहुत बदतमीजी के साथ इन्हें रोकने का प्रयास होता है, ठीक है। और काफी देरों तक भिड़ंत होने के बाद, काफी मुठभेड़ होने के बाद एक दो लोगों की हाथापाई की घटना भी हमें दिखाई पड़ती है। यहाँ कॉपीराइट आ सकता है, इसीलिए वीडियो हम चला करके नहीं दिखा रहे हैं। उम्मीद है आप लोगों ने देख लिया होगा, नहीं देखा तो यूट्यूब पे सर्च कर लेना, आप लोगों को मिल जाएगा। तो वहां पर बेसिकली एक भीड़ जो है जयराम महतो से उलझती है और उन्हें अंदर जाने से रोकती है, लेकिन अंततः काफी देर के नोकझोंक के बाद उन्हें अंदर जाने दिया जाता है। जयराम महतो और उनके कार्यकर्ता डुमरी विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत जा पाते हैं। अंदर जाकर के जयराम महतो वहां के आम लोगों से मिलते हैं और सबसे पहला सवाल यही करते हैं कि क्या आप लोग हमको अपने गांव में आने से मना किए हैं? क्या हम वोट मांगने के लिए आपके गांव के अंदर नहीं आ सकते हैं? यहां से हम विधानसभा प्रत्याशी के रूप, विधायक प्रत्याशी के रूप में हम खड़े हो रहे हैं, तो क्या आप लोगों को इस बात से आपत्ति है? तो वहां का हर एक व्यक्ति यही कहता है कि हमें क्यों आपत्ति होगी, हमें तो पता भी नहीं है क्या चीज है, वोट मांगने के लिए हम लोग क्यों किसी को रोकेंगे? बहुत सारे नेता हमारे गांव में आते हैं वोट मांगने के लिए, आप भी आए आए हैं तो आपका स्वागत है। तो एक तरीके से गांव के लोगों से जब ये बातचीत करते हैं तो हर किसी का एक ही बात कहना था कि आपको वोट मांगने से यहाँ का कोई भी जनता रोकना नहीं चाहता, कोई अगर रोकना चाहता है तो वो उनकी षड्यंत्र है। कल खुली तरीके से डुमरी विधानसभा क्षेत्र के अलार्गो गांव में आचार संहिता का उल्लंघन हुआ। यह घटना कितनी दुखद है आप इसी बात से अंदाजा लगाइए। झारखंड के इतिहास में पहली बार ऐसा कुछ हुआ कि एक राजनीतिक पार्टी दूसरे राजनीतिक पार्टी को अंदर आने से रोक रही है, गांव से प्रचार करने से रोक रही है। ये खुले तौर पे रंगदारी है, खुले तौर पे ये गुंडागर्दी है। आप इसी बात से अंदाजा लगाइए कि एक व्यक्ति अगर लोकप्रिय है तो उसे वोट मांगने का अधिकार है। मैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के पक्ष में नहीं हूं, लेकिन मेरा यह कर्तव्य बनता है कि सही को सही बोले, गलत को गलत बोले। झारखंड मुक्ति मोर्चा के झंडा लिए वहां पे सभी लोग खड़े थे। उस वीडियो क्लिप को आप लोग यूट्यूब पे सर्च करके अभी तक देख लिए होंगे, या तो आप लोग देख लीजिएगा कि किस तरीके से जयराम महतो को वहां पर लोग जबरन तरीके से रोकने का प्रयास कर रहे हैं और ना सिर्फ रोक रहे हैं, गाली गलौज भी कर रहे हैं, अपशब्द भी बोल रहे हैं और वो बार बार ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि गलत बात मत बोलिए। ये कहीं ना कहीं बहुत ही घटिया मानसिकता की सोच रखने वाले एक व्यक्ति का यह मनसा था, जहां से आप समझिए कि पहली बार ऐसा कुछ हुआ कि एक व्यक्ति की फैन फॉलोइंग जब ज्यादा हो जाती है, उन्हें डर सता रहा है इस बात का कि भैया डुमरी से हम हार सकते हैं, तो उसके लिए जयराम महतो को रोका जा रहा था, जो कहीं ना कहीं गलत है। हम किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के पक्ष में नहीं है, लेकिन जब भी कभी गलत होता है तो उसके खिलाफ आवाज उठाने की जिम्मेदारी हम में से हर एक झारखंडियों की है। और आप सब कल की घटना से आप में से मैक्सिमम लोग यही कहेंगे कि कल की घटना बहुत दुखद है, बहुत ही चिंताजनक है। डुमरी विधानसभा क्षेत्र के बारे में बात करें तो ये जगन्नाथ महतो का गढ़ रहा है, हर कोई जानता है। अब tiger jayram mahato जब स्पीच देने के लिए जाते हैं वो खुद कहते हैं वह इन्हें काफी सम्मान देते हैं, इनकी धर्मपत्नी जो वर्तमान विधायक है बेबी देवी, इन्हें भी काफी सम्मान देते हैं। वो कहते हैं कि किस तरीके से जो है अगर हम जीत भी जाते हैं तो हम इन्हें भी जिस तरीके से आम जनता का सेवा करेंगे, इनको भी अपनी माँ की तरह सेवा करेंगे, ये सारी बातें वो कहते हैं, है ना। और एक तरीके से आप देखेंगे कि नफरत की भावना अक्सर आप देखते हैं कि एग्रेसिव होकर के जयराम महतो बातों को रखते हैं, लेकिन ये मैंने देखा कि डुमरी विधानसभा क्षेत्र में वो काफी पोलाइटली, बहुत ही विनम्रता के साथ बातों को रखे और एक समझदार व्यक्ति की तरह प्रत्याशी के रूप में वो सारी चीजों को वहां पे स्पष्ट करते हुए बातों को रखते हैं। लेकिन वहीं जब जेएमएम के बारे में हम लोग बात करते हैं तो आपको पता है कि बेबी देवी तो बेचारी शांत है, है ना। ये औरत एकदम शांत रहती है, चुपचाप रहती है, ज्यादा किसी तामझाम में कोई गलत तरीके का बयानबाजी नहीं करते। लेकिन इनके जो सुपुत्र है अखिलेश महतो उर्फ राजू महतो, ये अक्सर बहुत बड़बोलिया ये निकलता है। ये लड़का ये ऊट पटांग बातें करता है, नासमझ है, कम उम्र का लड़का है। यही कारण है कि लोग कह रहे थे कि विधायक प्रत्याशी यही होगा, लेकिन कम उम्र का बच्चा है, आगे चल करके विधायक प्रत्याशी हो सकता है। इनकी नासमझी के कारण ही जे जेएमएम ने इन्हें टिकट ना दे करके इनके माता श्री को टिकट दिया है। आप इनका वीडियो क्लिप भी वो देखे होंगे जहां पर ये एक ऑर्केस्ट्रा में पैसे उड़ा रहे थे कन्याओं के ऊपर, ठीक है। तो इस तरीके से आप सोच सकते हैं इस लड़के का मानसिकता क्या होगा अभी से, अपने पिता के चरित्र से, अपने स्वर्गीय एक महान पिता के चरित्र से बिल्कुल उल्टा निकल गया है ये लड़का, है ना। और इसके बयानों से आप देखेंगे कि गलत तरीके की बयानबाजी होती है। चुनाव में हराना अलग मुद्दा है, ये बात सच है। जो जयराम महतो इनके ऊपर आरोप लगाते हैं कि आप सोना का थाली में जो है खाना खाना आ, सीखे और हम यहाँ से जमीनी लड़ाई लड़ करके आए, तो कहीं ना कहीं इनके तुलना में जयराम महतो काफी बेहतर है। सच्चाई ये है कि वो लड़का खुद मेहनत करके यहाँ तक आया है और ये क्या है, इनकी किस्मत अच्छा थी कि ये बड़े घराने में पैदा हो गए, बड़े नेता के घर में पैदा हो गए। लेकिन कहीं ना कहीं यह इनके पिता की जो सोच है उनका एक परसेंट भी इस लड़के पे मुझे दिखाई नहीं देता। ये जिस तरीके से कल की घटना घटित हुई, हम ये आरोप नहीं लगा रहे कि इन्होंने ही करवाया है, लेकिन अगर जेएमएम ने किया है तो उसको स्पष्ट करें, क्योंकि जेएमएम का झंडा लेकर के बीजेपी वाले तो खड़े नहीं होंगे, ना ही jlkm वाले पार्टी पार्टी के लोग खड़े होंगे, जेएमएम के लोग ही खड़े होंगे। और जेएमएम के लोग अगर खुद गए हैं तो हम लोग hemant soren को बोलने का काम करेंगे भाई, और अगर इनके जो आरोप लग रहा है कि इनके नेतृत्व में गए हैं, इनके कहने पे गए हैं, तो भैया ये सामने है। अब सामने तो कोई नहीं आएगा, आपको पता है कि चोर चोरी करने के बाद कभी भी सामने नहीं आता। जब हम लोग अखिलेश यादव के बारे में बात करते हैं, ये कहीं से भी एक योग्य लड़का नहीं। आप हर तरीके से देखोगे, अगर इनका लक्षण सही रहता तो जेएमएम इनको खुद टिकट देती, लेकिन लक्षण सही नहीं होने की वजह से इनको टिकट नहीं मिला। देखिए, कल की घटना के बारे में हम लोग बात करते हैं तो संपूर्ण झारखंड और डुमरी विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत जितनी भी जनता आती है, हर किसी की जुबान में एक ही स्टेटमेंट आएगा कि कल जयराम महतो की पार्टी के साथ जो हुआ वो बेहद घटिया और नीच मानसिकता को दर्शाती है। और कल की जो घटना घटित हुई है उससे यह बात तो कंफर्म है कि जयराम महतो को कुछ नुकसान तो नहीं होगा, या दस बीस हजार वोटों का फायदा ही। तो कल की जो घटना घटित हुई डुमरी की जनता देख चुकी है और इस घटना का एक तरीके से इमोशनल प्रभाव जयराम महतो के तरफ ही पड़ने वाला है और दस बीस हजार का वोट उनको फायदा, वोट का फायदा ही उन्हें होने वाला है। तो कहीं ना कहीं कल की घटना ये गलत है। और डुमरी की जितनी भी जनता देख रहे हैं, आप खुद नीचे कमेंट बॉक्स कर, कमेंट बॉक्स पे लिख करके बताओ कि कल की घटना सही थी या कल की घटना गलत थी। ठीक है, इसके बाद अब आते हैं jlkm के घोषणा पत्र के बारे में। jlkm ने कल देर रात अपना घोषणा पत्र, अपना चुनावी मैनिफेस्टो रिलीज कर दिया है, जिसमें पचहत्तर मुद्दों पर झारखंड की जनता को आश्वस्त किया है कि हमारी सरकार अगर बनती है तो इन पचहत्तर मुद्दों में से सारे मुद्दों को हम लोग पूरा करने का काम करेंगे। कल रांची के प्रेस क्लब में jlkm का जो चुनावी मैनिफेस्टो रिलीज हुआ उसमें पार्टी के अध्यक्ष जयराम महतो तो मौजूद नहीं थे, लेकिन पार्टी के वरीय उपाध्यक्ष और सिल्ली विधानसभा क्षेत्र से विधायक प्रत्याशी देवेंद्र महतो उपस्थित थे और jlkm के जो प्रवक्ता है विजय सिंह, ये दोनों लोग मौजूद थे और बाकी सभी लोग जिनका मैं नाम नहीं ले पा रहा हूं, इन दोनों की मुख्य भूमिका थी। यही दोनों की उपस्थिति में ये चुनावी मैनिफेस्टो रिलीज हुआ और पचहत्तर बिंदुओं पर टोटल चर्चा हुई। उन सभी पचहत्तर बिंदुओं को मैं आप लोगों के बीच ला रहा हूं और एक एक करके मैं एक्सप्लेन करता हूं। पचहत्तर के पचहत्तर बिंदुओं को हम स्पष्ट नहीं करेंगे, एक एक को पढ़ेंगे तो काफी समय लगेगा। पूरा पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल में डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम चैनल में जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन इन पचहत्तर मुद्दों को मैंने पढ़ लिया है, इसमें से जो सबसे ज्यादा जरूरी मुद्दे हैं उनको मैं आप लोगों को एक एक करके एक्सप्लेन करने के लिए जा रहा हूं। बस कुल मिलाकर के अगर हम लोग शुरुआत में ही अगर बात करें, आज तक जितनी भी बातों को मैं झारखंड में उठाते आया उनमें से अट्ठानवे परसेंट मुद्दे जो है इस चुनावी मैनिफेस्टो में है। बस इतना से ही हम शुरुआत करना चाहेंगे और एक एक करके मैं सारी चीजें आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। jlkm के घोषणा पत्र को पढ़ने से पहले एक बात मैं आप लोगों को स्पष्ट करना चाहता हूं कि आज तक जितने भी पॉलिटिकल पार्टियों ने किसी भी विधानसभा चुनाव में जितने घोषणा पत्रों को जारी किया है उनमें से सबसे बेहतरीन घोषणा पत्र jlkm का मुझे लगा। ये घोषणा पत्र जब आप पढ़ेंगे तो आपको भी समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से बच्चे से लेकर के बुजुर्ग तक हर तरह के जरूरतमंद के बातों को एक तरीके से समझ में आता है कि पूरी तैयारी के साथ काफी मेहनत मशक्कत करने के बाद ये घोषणा पत्र रिलीज हुआ है, जिसमें झारखंड के वास्तविक जो जरूरतें हैं, जो ऑथेंटिक डिमांड्स है झारखंड की जनता की, उन सभी डिमांड्स के बारे में उल्लेख किया गया है। आइए एक एक करके जानते हैं। सबसे पहले इस घोषणा पत्र में कहा गया है कि झारखंड में स्थानीय नीति 1932 अथवा अंतिम सर्वे सेटलमेंट के आधार पर प्रथम 100 दिनों के अंदर स्थानीय नीति लागू कर दिया जाएगा। यानी कि जिस तरीके से झारखंड में एक सबसे चर्चित इशू है 1932 खतियान, तो ये लोग कह रहे हैं कि भैया 1932 खतियान को तो हम लोग लागू करेंगे ही करेंगे, हमारी मंशा यही होगी। देखिए 1932 खतियान एक ऐसा इशू है जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों का पावर चाहिए, दोनों के पावर के बिना नहीं होंगे। लेकिन जिस तरीके से hemant soren की सरकार ने 1932 के खतियान को विधानसभा से पारित किया, आगे चल करके वहां पर संसद में वो पास नहीं हो पाया। इनका भी कहना है कि हम लोग कोशिश करेंगे 1932 के खतियान को हम लोग राज्य में लागू करें, और अगर वो नहीं हो पाता तो अंतिम सर्वे सेटलमेंट है उसके आधार पर हमारी सरकार बनने के 100 दिनों के अंदर हम लोग उसको लागू करने का काम करेंगे। इसके बाद ये कहते हैं कि खतियान आधारित नियोजन नीति हम लोग बनवाएंगे, जिसमें 90-10 का फॉर्मूला लागू होगा। खतियान आधारित नियोजन नीति बनेगी और 90% नौकरियां जो है राज्य की युवाओं को मिलेगा, झारखंड राज्य के युवाओं को, और 10% नौकरियां जो है दूसरे राज्य के युवाओं को मिलेगा। इस पूरे मैनिफेस्टो में जो मुझे सबसे ज्यादा जरूरी लगेगा हम उसी को आप लोगों को एक्सप्लेन करने का काम करेंगे। बाकी पूरा मैनिफेस्टो आप लोग पढ़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, वहां से पूरा पढ़ लेना। तीसरी बड़ी बात जो मुझे इस मैनिफेस्टो में अच्छी लगी वो है सिंचाई हेतु प्रखंड स्तर पर लघु सिंचाई योजना स्थापित करते हुए खेतों तक पानी पहुंचाया जाएगा। देखिए कई बार ऐसा होता है कि पॉलिटिकल पार्टियां बड़ी बड़ी बातें तो कर देते हैं लेकिन उसे पूरा नहीं कर पाते। अब हर एक पॉलिटिकल पार्टी का यही काम है। ये पहली बार झारखंड में ये पॉलिटिकल पार्टी आ रहा है, तो जिस तरीके से आंख बंद करके हम लोगों को पता है कि मैक्सिमम बातें सही नहीं होंगी, लेकिन तब भी हम लोग विश्वास करते हैं, तो एक बार इस पॉलिटिकल पार्टी पे भी विश्वास करते हैं। इनका कहना है कि लघु प्रखंड स्तर पर लघु सिंचाई योजना हम लोग स्थापित करेंगे और खेतों तक पानी पहुंचाने का काम करेंगे। झारखंड में आपको पता है कि कृषि की यह समस्या है, झारखंड में कृषि के बहुत स्कोप है, पंजाब की तरह, उत्तर प्रदेश की तरह, बिहार की तरह, लेकिन झारखंड में हम लोग जब बात करते हैं तो सिंचाई की उत्तम सुविधा नहीं मुहैया होने की वजह से खेती आप एक तरीके से कहेंगे कि दूसरे राज्य की तुलना में हम लोग उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं जितना हम लोग कर सकते हैं। आगे अगर हम लोग बात करें तो सरकारी एवं प्राइवेट बैंक में बैंक के सहयोग से महिला समूह, बड़े एनजीओ और स्थानीय उद्योगों को हम लोग कर्ज मुहैया करवाने का काम करेंगे, है ना। इसके बाद इनका कहना है कि भैया कैलेंडर बना करके JPSC की परीक्षा हम लोग हर साल आयोजित करेंगे। हर साल जो है JPSC में आप देखते हैं कि एक बार में सेवन टू टेन JPSC हो रहा है, ग्यारह से तेरहवीं JPSC हो रहा है, तो दो तीन JPSC को एक साथ कंडक्ट करवाया जा रहा है, तीन सौ साढ़े तीन सौ वैकेंसी आ रही है। तो क्यों नहीं हर साल JPSC के नोटिफिकेशन आए, सौ पोस्ट पे ही आए, लेकिन हर साल आए या हर दो सालों के अंतर्गत आए, तब थोड़ा मजा आए। आगे बढ़ते हैं।
अगला पॉइंट है कि गरीबों के लिए शिक्षा, कृषि ऋण की व्यवस्था शून्य प्रतिशत ब्याज पर होगी, यानी कि जो गरीब लोग होंगे उन्हें पढ़ने के लिए और खेती बाड़ी कृषि करने के लिए शून्य प्रतिशत ब्याज पर लोन उपलब्ध करवाया जाएगा। इसके बाद जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सेविका, सहायिका, रसोईया, कृषि मित्र, जल सहिया, स्वास्थ्य सहिया एवं अन्य उपबंध कर्मियों के लिए मानदेय में वृद्धि किए जाएगी। आपको पता है कि अभी के टाइम पे झारखंड में आप बहुत सारे देख रहे होंगे, जितने भी आंगनबाड़ी सेविका है उन्हें कई महीनों से उनका वेतन नहीं मिला है। झारखंड में अभी ये मुद्दा काफी चर्चों में है। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना दे रहे हैं, लेकिन आंगनबाड़ी सेविका को जो उनका हक का पैसा है वो पैसा उन तक नहीं पहुंच पा रहा है। तो ये मुद्दा भी आप देख पा रहे हैं कि जो झारखंड में अभी गर्म है उस मुद्दों पर भी चर्चा है। आगे है कि सहायक शिक्षक, पारा टीचर और आंगनबाड़ी सेविका के लिए वेतनमान लागू किया जाएगा। देखिए ये मुद्दा आ गया। आगे बात करते हैं प्रखंड स्तर पर सरकार एवं सीबीएसई स्कूल का निबंधन व संचालन करेगी। प्रखंड स्तर पर सरकार जो है सीबीएसई स्कूल का निबंधन करेगी, उनका संचालन करने का काम करेगी। आगे ये लोग कहते हैं कि सरकारी एवं निजी संस्थानों के साथ मिलकर प्रत्येक जिले में एक मेडिकल कॉलेज, तकनीकी कॉलेज, बीएड नर्सिंग कॉलेज की स्थापना किया जाएगा। कह रहा है कि जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है और गवर्नमेंट है, ये लोग मिलकर के प्रत्येक जिला में, हर एक जिला में एक मेडिकल कॉलेज होगा, एक टेक्नोलॉजी टेक्निकल कॉलेज होगा, एक बीएड कॉलेज होगा, एक नर्सिंग कॉलेज होगा। ये सारी बातें जो है इस चुनावी मैनिफेस्टो में है। आगे कह रहे हैं कि महिलाओं के लिए, जो झारखंड राज्य की महिलाएं हैं, कक्षा केजी से लेकर के पीजी तक, यानी कि आप समझो नर्सरी के बाद केजी होता है, यानी कि आप समझिए कि नर्सरी, एलकेजी, फिर यूकेजी होता है, तो वो एलकेजी यूकेजी से ही, मतलब नर्सरी से एक तरीके से आप कह सकते हैं कि आंगनबाड़ी के बाद सीधा महिलाएं जो है सीधा पीजी तक की जो पढ़ाई है वो निःशुल्क कर पाएंगे, उनको एक रुपए भी चार्ज नहीं लगेगा। अच्छा, महिलाओं को यहाँ पर डिफाइन नहीं किया गया है कि किस तरीके की महिलाएं, सारी महिलाएं अमीर वर्ग गरीब वर्ग, वो थोड़ा सा करना चाहिए था, कोई बात नहीं। परीक्षा में कदाचार को रोकने के लिए निरोधक उपाय करते हुए यथासंभव परीक्षाओं में ऑनलाइन आयोजित किया जाएगा। कहा जा रहा है कि एग्जामिनेशन जो है वो ऑफलाइन नहीं होगा, ऑनलाइन होगा। हालांकि JSSC सीजीएल जैसा एग्जामिनेशन को ऑनलाइन लेना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन अब देखते हैं, और ऐसा करना सही होगा कि जो बड़े एग्जामिनेशन है उसमें सबसे पहले ऑफलाइन आप पीटी लो और मेंस को आप ऑनलाइन लो। तो पीटी प्लस मेंस का ये अगर कॉन्सेप्ट अगर रहेगा तो जो बड़े बड़े वैकेंसियां हैं जिसमें ज्यादा बच्चे बैठते हैं, उस एग्जामिनेशन को कहीं तक बहुत हद तक जो है फेयरली उसको करवाया जा करवाया जा सकेगा। इसके बाद अगर बात करें पंचायत प्रतिनिधियों के मानदेय में वृद्धि के लिए नियमावली बनाई जाएगी। जो पंचायत के प्रतिनिधि है, मुखिया हो गया, सरपंच हो, सरपंच हो गया, वार्ड हो गया, उनका जो मापदंड होगा, उनको जो पे स्केल होगा, उसके लिए एक नियमावली बनेगी कि कैसे उनके पेमेंट में बढ़ोतरी होगी।
आगे बात करते हैं सत्ताईसवां नंबर पॉइंट में हम लोग जब देखते हैं आदिवासियों के लिए सरना धर्म कोड का हम लोग सरना धर्म कोड को लागू करने में हमारी प्राथमिकता होगी। कहने का मतलब यह है कि सरना धर्म कोड राज्य का एक बहुत गर्म मुद्दा है, जिसके बारे में जेएमएम अक्सर बात करती है और राज्य के इस मुद्दे के बारे में हम कई बार चर्चा कर चुके हैं। तो कहीं ना कहीं जो JLKM पार्टी के ऊपर यह आरोप लग रहा था कि आदिवासियों के लिए ये कुछ सोचती नहीं, आदिवासियों के विरुद्ध जाने का काम करती है, इनके मैनिफेस्टो में ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है कि आदिवासियों के लिए इनफैक्ट कह रहे हैं कि सरना धर्म कोड हम लोग लागू करने का काम करेंगे। इसके बाद पैसा कानून 2006 को लागू करवाना हमारी प्राथमिकता होगी। आपको पता है कि हमारे राज्य में पैसा कानून का उल्लंघन हो रहा है। मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें बताया था कि किस तरीके से हमारे राज्य में पैसा कानून का उल्लंघन हो रहा है। तो इनके मैनिफेस्टो में यही है कि भैया पैसा कानून को हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे। इस पूरे मैनिफेस्टो को जब हम पढ़ते हैं तो हम दिखाई देते हैं कि मैक्सिमम मैनिफेस्टो में जितनी बातें हम आज से पहले वीडियो के माध्यम से आप लोगों को जागरूक कर चुके हैं, उन सभी बातों को इस मैनिफेस्टो में शामिल किया गया। इसके लिए मुझे बहुत खुशी है और ऐसा इसलिए हो पाया क्योंकि ये सच्चाई है कि हमारी वीडियोस को JLKM के कई बड़े नेता या आप बड़े में से आप समझो कि लगभग लगभग नेता तो लोग देखते हैं, और सिर्फ JLKM के नहीं, बीजेपी के, कांग्रेस के, जेएमएम के, हर एक पार्टी के लोग देखते हैं। लेकिन एक तरीके से अच्छा लगता है कि एक शिक्षक के द्वारा एक जो मुहिम उठती है, एक आवाज उठती है, उन सबको एक मैनिफेस्टो में जगह देना, और जो राज्य की वास्तविक जरूरत थी, राज्य की हर एक पॉलिटिकल पार्टी को इस पर बात करना चाहिए, लेकिन लोग नहीं कर पाते। खैर आगे हम लोग इस पे चर्चा करेंगे। आगे बढ़ते हैं। आदिवासियों के लिए सरना हुआ, आ, बसना हुआ, जाहिर थान हुआ, हरगरी जैसे धार्मिक स्थानों को चिन्हित करके उन्हें संरक्षित किया जाएगा। देखिए आदिवासियों के लिए तीन मुद्दों पर जो है बात इन्होंने किया है। आगे बात हम लोग करते हैं कि सभी आवास योजना जैसे इंदिरा आवास होगा, पीएम आवास होगा, अबुआ आवास होगा, इसमें मुफ्त बिजली का प्रावधान करते हुए सौर ऊर्जा की सुविधा की जाएगी। यानी कि जितने भी गरीब लोग हैं, ये सारी इंदिरा आवास हुआ, प्रधानमंत्री आवास हुआ, अबुआ आवास हुआ, जितने भी लोगों को ये सारी आवास होंगे उन्हें बिजली मुफ्त होगा। और उनके लिए बिजली मुफ्त करने के लिए क्या किया जाएगा, सौर ऊर्जा की सुविधा दी जाएगी। वृद्धा की जो पेंशन है, विधवा की जो पेंशन है, विकलांग का जो पेंशन है, उसकी राशि हजार रुपए से बढ़ा करके दो हजार रुपए किया जाएगा। बहुत बढ़िया। खेल को बढ़ावा देने के लिए विशेष खेल प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की जाएगी। हमने बोला है कि खेल को झारखंड में बढ़ावा होना चाहिए, उस मुद्दे को भी शामिल किया गया है। ठीक है, एक तरीके से लगता है इस मैनिफेस्टो को मैंने ही तैयार किया <laughs> ऐसा लगता है मुझे। मुझे इस बात की खुशी है और इसके लिए हम धन्यवाद देना चाहेंगे JLKM के नेताओं को, JLKM पार्टी को, कि जितने मुद्दे हमने राज्य में आज तक उठाए वो सारे मुद्दे इस मैनिफेस्टो में, इसीलिए एक बार देख करके मुझे भी बड़ी खुशी हुई है ना। आगे बात करते हैं। झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के सभी विधायक अपने वेतन का पचहत्तर प्रतिशत राशि अपने क्षेत्र के गरीब बच्चों की पढ़ाई व बीमार लोगों के इलाज के लिए करेंगे। Very good.
आज तक भारत के इतिहास में किसी भी मैनिफेस्टो में यह लाइन नहीं लिखी हुई। jlkm का हर एक विधायक 75 परसेंट अपनी सैलरी, दो ढाई लाख रुपए जो भी सैलरी मिलेगी उसका 75 परसेंट अपने क्षेत्र के लिए वो खर्चा करने का काम करेगा। यानी कि jairam mahato अगर डुमरी से जीत गए तो 75 परसेंट जो अपना सैलरी का हिस्सा है वो गरीब बच्चों की पढ़ाई के लिए खर्च करेंगे, पहली प्राथमिकता। उसके बाद वो जो कर सकते हैं वो तो करेंगे ही करेंगे। ये मैनिफेस्टो में इन्होंने लिखा है। और मैनिफेस्टो की बातें अगर गलत होती है तो आपको पता है कि जेएल जेएमएम का आज की डेट पे जो बीजेपी इतने प्रबल रूप से जेएमएम के ऊपर प्रहार कर पाती वो सिर्फ जेएमएम के घोषणा पत्र को लेकर के ही। जब उनके वादे पूरे नहीं हुए तो हर एक पार्टी उनका विरोध कर रही है, हम और आप उस, उनका विरोध कर रहे हैं। ये चुनावी मैनिफेस्टो बहुत मैटर करता है अगर सरकार बन जाती है तो। आगे बात करते हैं, निजी विद्यालय शुल्क नियामक बोर्ड का गठन करते हुए दो साल में शुल्क की समीक्षा की जाएगी। जितने भी प्राइवेट स्कूल है, आप देखते हैं कि प्राइवेट स्कूलों का क्या हाल है, अप्रत्याशित रूप से वहां पे शुल्क वो वसूल करते हैं। बीस हजार महीने का, पंद्रह हजार, दस हजार रुपया महीने का जो है आप लोगों को स्कूल फीस देना पड़ता है बच्चों का। तो हर दो साल में जो प्राइवेट स्कूल है उनकी समीक्षा की जाएगी कि आप बच्चों से कितना फीस ले रहे हैं, आप लोगों के क्या क्राइटेरिया है, या सारी चीजों के ऊपर जांच होनी ही चाहिए थी, क्योंकि प्राइवेट स्कूल मनमर्जी तरीके से पैसे ले रहे हैं। हम तो कहते हैं झारखंड के सारे प्राइवेट स्कूल में एक मापदंड तैयार करना चाहिए कि कैटेगरी की आप इससे ज्यादा फीस नहीं ले सकते। आगे बात करते हैं, प्रत्येक पंचायत में डिजिटल लाइब्रेरी की स्थापना किया जाएगा, है ना। इसके बाद स्वास्थ्य सेवा को बेहतर बनाने के लिए प्राइवेट अस्पताल के संदर्भ में क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट की समीक्षा होगी। इसके बाद स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से राज्य में संचालित उद्योगों का प्रदूषण मानकों के आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा। यानी कि कहा जा रहा है कि भैया स्वास्थ्य को भी हम लोग बढ़िया करेंगे, जो उद्योग प्रदूषण फैला रहे हैं उसकी भी हम लोग जांच करेंगे। 43 नंबर पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि पर्यटन स्थलों का सौंदर्यीकरण करके पर्यटन एवं स्थानीय रोजगार को बढ़ावा दिया जाएगा। हम कई बार अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता चुके हैं कि किस तरीके से आप उत्तराखंड को देखते हैं, हिमाचल को देखते हैं, अलग अलग राज्यों को जब आप देखते हैं तो पर्यटन के नाम पर कितना ज्यादा वो लोग अपनी इकोनॉमी को बूस्ट कर रहे हैं। लेकिन झारखंड के संदर्भ में अगर बात करें जहां पर सबसे ज्यादा पर्यटन का स्कोप है, लेकिन हम लोग पर्यटन को विकसित ही नहीं कर पा रहे हैं। और पर्यटन को अगर हम लोग विकसित करेंगे तो हमारी इकोनॉमी में भी एक बहुत बड़ा हाथ जो है पर्यटन का रहेगा। और झारखंड भी लोग अलग अलग राज्यों से घूमने के लिए आएंगे। हम लोग कहते हैं ना कि हमारे राज्य को कोई जानता नहीं है, हमारे राज्य को रतन टाटा और महेंद्र सिंह धोनी के नाम पर जानते हैं, लेकिन हमारे राज्य को जब हम लोग पर्यटन को बेहतर करेंगे तो संपूर्ण भारत जानेगा, संपूर्ण दुनिया जानेगी कि झारखंड में किन किन चीजों का प्रावधान है, किन किन चीजों का पर्यटन स्थल के रूप में विकसित हुआ है। आगे बात करते हैं, अगला जो इनका पॉइंट है कि झारखंड के उपबंध बड़े जलाशयों में बृहद मछली पालन योजना को संचालित किया जाएगा। छात्रों की समस्या को समय पर निपटाने के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्टूडेंट्स के लिए, छात्रों की समस्या को समय पर निपटाने के लिए झारखंड छात्र आयोग का गठन किया जाएगा। परीक्षाओं के पेपर लीक या उससे जुड़ी अनियमितताओं को रोकने के लिए तकनीकी व प्रशासनिक अधिकारियों का टास्क फोर्स बनाया जाएगा।
पिछली सरकारों की ढूल मूल रवैये के कारण पिछड़ चुके छात्रों को मौका देने के लिए चुनिंदा परीक्षाओं में उम्र सीमा की में छूट दी जाएगी। इसके बाद कुर्मी, घटवार तथा अन्य समुदाय जिनकी कई दशकों से सूचीबद्ध होने की मांग रही है, उन्हें ईडब्ल्यूएस के तर्ज पर नया कॉलम परिभाषित करने के करके विशेष संरक्षण दिया जाएगा। अब आप कहेंगे इसमें थोड़ा बाइस्ड हो सकता है कि कुर्मी के लिए क्यों, घटवार के लिए क्यों, देखिए ये लोग जातिवादी पॉलिटिक्स शुरू कर दिया। तो हम कहना चाहेंगे कि यहाँ पर इन लोगों ने, jlkm ने सबसे पहले आदिवासियों के तीन चार हितों पर बात किया, और जो इनका वोट बैंक है जहां से इनको वोट का एक बहुत बड़ा हिस्सा मिलेगा, तो इसीलिए कुर्मी और घटवार के बारे में लिखना मुझे नहीं लगता कि कोई गलत है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में उन्हें शामिल करना चाहते हैं। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी तो जनरल के लोग भी आज ईडब्ल्यूएस के का लाभ उठा रहे हैं ना जी, तो ये अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं। आगे बात करते हैं बावन नंबर पॉइंट, झारखंड आंदोलनकारियों के पेंशन में बढ़ोतरी किया जाएगा। बहुत अच्छा। आंदोलनकारियों के लिए आश्रितों को तृतीय और चतुर्थ वर्ग की नियुक्तियों में पांच परसेंट का रिजर्वेशन दिया जाएगा। जो भी गवर्नमेंट जॉब होगा उनको पांच परसेंट का रिजर्वेशन दिया जाएगा जो आंदोलनकारी परिवार से संबंधित है। हिंदी साहित्य, माफ कीजिएगा, हिंदी सहित झारखंड में क्षेत्रीय भाषाओं में बनने वाले सिनेमा के निर्माता एवं कलाकारों को विशेष प्रोत्साहन व संरक्षण दिया जाएगा। इसके बाद ये कहते हैं कि सरकारी नियुक्तियों का परीक्षा फल दो चरण में प्रकाशित होगा। 75% पहले जो रिजल्ट है आ, उसको पहले फेज में दिया जाएगा और उसके बाद अगले फेज में शेष भारत के अन्य जो बच्चे होंगे उनको अगले फेज में रिजल्ट प्रकाशित किया जाएगा। इसके बाद छियासठवां जो मुद्दा है जो मुझे बहुत बढ़िया लगा कि ओवर टाइम जो होता है, अलग अलग कंपनियों में ओवर टाइम का इश्यू होता है, लोग आठ घंटा की जगह में बारह घंटा ड्यूटी करते हैं, उसको जो है संशोधित करने का ये लोग काम करेंगे। ओवर टाइम का जो पूरी प्रक्रिया है वो खत्म होगी। आठ घंटा काम करके भी आप अपना गुजारा भट्टा कर सकते हैं। आप एक्स्ट्रा काम करके क्या कर रहे हैं, ज्यादा पैसा तो मिल रहा है लेकिन आप अपनी फैमिली के लिए भी टाइम नहीं दे पा रहे हैं, और ओवर टाइम करके आप दूसरे का हक को भी मार रहे हैं, तो इसीलिए आठ घंटे का भी ड्यूटी होगा हर एक जगह पे, हर एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में। आठ घंटा ही आप कर पाएंगे, ओवर टाइम नहीं कर पाएंगे। वो जो ओवर टाइम आप कर रहे हैं उसके जगह अन्य लेबर को बुलाया जाएगा, जिससे 33% रोजगार का सृजन होगा। ये बहुत बढ़िया पॉइंट है, ये तो मेरे भी दिमाग में नहीं आया था, ये बहुत अच्छा पॉइंट है। आगे बात करते हैं, सरकारी अस्पतालों के संचालन के साथ साथ बेहतर सरकारी जांच केंद्र की स्थापना की जाएगी। स्थानीय नीति पर आधारित स्पष्ट नियोजन नीति बनाई जाएगी। झारखंड के गरीब छात्रों को निःशुल्क शिक्षा व छात्रवृत्ति दी जाएगी। और लास्ट में झारखंड के स्थानीय संवेदकों को 30 करोड़ तक के सरकारी टेंडर दिए जाएंगे। और अंतिम सबसे अहम मुद्दा, झारखंड के ओबीसी समाज का 27% आरक्षण देने के लिए हम लोग संकल्पित हैं। यानी कि ओबीसी समाज कुल मिलाकर के एक छूट रहा था, तो ओबीसी समाज के लिए भी 27% रिजर्वेशन जो बीजेपी ने 14% कर दिया था घटा के उसको वापस से 27% हम लोग करेंगे। जेएमएम ने भी इसको बोला था लेकिन किया नहीं। अब देखते हैं कि इनकी अगर पॉलिटिकल पार्टी का किसी भी तरीके से सरकार बनती है, गठबंधन की सरकार या किसी भी तरीके से, ये अपने वादों को कितना वादा पूरा करते हैं।
हम अपनी तरफ से अगर आप लोग मेरे से पूछे कि आप इस पूरे चुनावी मैनिफेस्टो का कितना मार्क्स देना चाहेंगे, तो हम साढ़े नौ मार्क्स देना चाहेंगे दस में से, ठीक है, साढ़े नौ मार्क्स दस में से देना चाहेंगे। और कुछ मुद्दों पर हम अपना राय भी देना चाहेंगे। जैसे JPSC का आपने कहा कि हर साल परीक्षाएं आयोजित होंगी, उसी तरीके से JSSC की एक सरकार के कार्यकाल में एक भर्ती दो बार आए। जैसे झारखंड पुलिस के बारे में बात करें तो दो बार उसकी भर्ती आए, दरोगा की दो बार भर्ती आए, ताकि बच्चे जो है लगातार तैयारी के दरमियान में रहे, जैसे बिहार में होता है, है ना। आप वैकेंसियों को कम निकालिए, जैसे कहने का मतलब यह है कि एक बार में आप निकालते हैं सोलह हजार, तो उसी को आप दो फेज में निकालिए, आठ हजार आठ हजार इस तरीके से लगाएंगे तो बच्चे जो है सालों भर तैयारी में बिजी रहेंगे। इसके बाद रोजगार के बारे में बात करें कि झारखंड में जिस तरीके के रोजगार की कमी है उसको आप किस तरीके से बढ़ा सकते हैं, उसके बारे में इस चुनावी मैनिफेस्टो में थोड़ा सा कमी रह गया। इसके बाद जो आप एक तरीके से जो लोग एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, जो अपने अंदर कोई स्किल लेकर के बैठे हैं, उन्हें आप किस तरीके से विकसित करेंगे, ये सारी मैनिफेस्टो में हो सकती थी। तो कुल मिलाकर के तब भी हम साढ़े नौ मार्क्स आप लोगों को दे रहे हैं, क्योंकि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के दो चार जरूरी मुद्दे छूट ही जाएंगे। अगर इतनी बातें हमने जितनी बातें आज तक उठाए उसमें से मैक्सिमम बातें तो आपकी मैनिफेस्टो में मिला। दो तीन बातें मुझे उम्मीद है कि अगर हम आप लोगों के बीच वो सारी रिक्वेस्ट करेंगे, आने वाले समय में अगर हम उठाएंगे तो उन सभी मुद्दों को भी आप लोग मानने का काम करेंगे। तो कुल मिलाकर के जो पहला मैनिफेस्टो है वो सुपरहिट है। jlkm की तरफ से जो पहला मैनिफेस्टो है ये पूरी तरीके से अच्छी है। आप देखो, आप इस पूरे वीडियो को देखेंगे तो आप कहेंगे कि एक तरीके से jlkm का हम सपोर्ट कर रहे हैं। इसको सपोर्ट नहीं बोलते हैं दोस्त, इसको बोलते हैं सही को सही और गलत को गलत बोलना। पूरा मैनिफेस्टो जो मैंने आप लोगों के बीच पढ़ा, आप बताओ इनमें से कौन सा मुद्दा गलत है। अगर एक मुद्दा आपको गलत लगा, जो एक्स्ट्रा मुद्दे थे उसको तो मैंने पढ़ा ही नहीं, आपने देखा कि पूरा मैंने पढ़ा, उसको हाईलाइट किया, जो जरूरी मुझे नहीं लगा उतना ज्यादा उसको तो हमने पढ़ाया ही नहीं, जो सबसे ज्यादा जरूरी लगा उन सारी चीजों को पढ़ा। हो सकता है कि कुछ जरूरी चीजें मेरे से छूट भी गई हो, लेकिन मैक्सिमम जो सबसे ज्यादा जरूरी पॉइंट थी उन सबको पढ़ा। इसके अतिरिक्त भी ये दस पॉइंट को और हाईलाइट कर दिए हैं कि दस पॉइंट के लिए हम लोग सबसे ज्यादा समर्पित रहेंगे, वो दस पॉइंट भी यहां पर है, है ना, और इन दस पॉइंट को हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो कुल मिलाकर के jlkm पॉलिटिकल पार्टी का इस चुनावी मैनिफेस्टो को हम साढ़े नौ नंबर दे, देना चाहेंगे। और आप इस चुनावी मैनिफेस्टो को किस तरीके से देखते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। ये चुनावी घोषणा पत्र आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। इस बार के विधानसभा चुनाव में आप किसकी सरकार बनते हुए देखना चाहते हैं, किसे आप जिताना चाहते हैं, ये सारे मुद्दे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। आपका कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, हर एक सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में। और इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियोस को देखने के लिए हमारे SVI JHARKHAND यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं कभी नहीं बोलता लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। कंटेंट पसंद आता है तो आप लोगों को सब्सक्राइब करना चाहिए, आगे आप लोगों की मर्जी। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, सभी को झारखंडी जोहार।